EPFO को लेकर बिग अपडेट। अगर आप भी EPFO से जुड़े हुए हैं तो यह जानकारी आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने जा रही है। देखिए, आपको बता दें कि हाल ही में सरकार की तरफ से एक बड़ा ऐलान किया गया है, जिसके अंतर्गत 6 करोड़ मेंबर्स को जबरदस्त तोहफा मिलने जा रहा है, बड़ा लाभ होने जा रहा है। यह वीडियो आपको शुरू से लेकर लास्ट तक देखनी है, क्योंकि इसमें जो हम आपको इन्फॉर्मेशन देने जा रहे हैं यह शुरू से लेकर लास्ट तक आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। तो बने रहेगा हमारे साथ, अंत तक वीडियो को देखते रहेगा। किस तरह से सरकार EPFO के मेंबरों को खुश करने जा रही है, आपको इस वीडियो के माध्यम से तमाम जानकारी दी जाएगी। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटा सा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को आप अभी लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेगा ताकि और भी जो EPFO से जुड़े हुए हैं वह यह खबर प्राप्त कर सकें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको तमाम जानकारी देते हैं। देखिए, हाल ही में मिली जानकारी के अनुसार आपको बताना चाहेंगे कि केंद्रीय श्रम मंत्री mansukh mandviya ने गुरुवार को कर्मचारी जमा संबंध बीमा योजना के तहत सेवानिवृत्त कोष निकाय EPFO के सभी सदस्यों के लिए बढ़े हुए बीमा लाभ के विस्तार की घोषणा कर दी है। यानी कि ई EDLI योजना के तहत सेवानिवृत्ति कोष निकाय EPFO के जितने भी सदस्य हैं, अब उनके लिए बढ़े हुए बीमा के लाभ के विस्तार की घोषणा सरकार ने अभी हाल ही में की है। वहीं सरकार के इस कदम से 6 करोड़ से भी अधिक EPFO से ऐसे जुड़े हुए कर्मचारी हैं, सदस्य हैं, जिनको सरकार लाभ देने जा रही है। जी हां, 6 करोड़ से भी अधिक EPFO सदस्यों को 7 लाख रुपए तक की जीवन बीमा सुरक्षा निश्चित होगी। अब आपको बता दें कि जितने भी EPFO से जुड़े हुए मेंबर हैं उनको सरकार जबरदस्त तोहफा है देने जा रही है। और भी कई बड़ी लाभ है जो हम आपको बताने जा रहे हैं इस वीडियो के माध्यम से। देखिएगा और आगे क्या कहा गया है। देखिए, केंद्रीय मंत्री मांडविया ने कहा, यानी कि <clears throat> यहां पर जो संवाद हुआ है, संवाददाताओं से बात करते हुए कहा है कि इस योजना को 28 अप्रैल 2024 से पिछली तारीख से बढ़ाया गया है।
वहीं दोस्तों आपको बता दें कि वर्ष दो हज़ार उन्नीस सौ छिहत्तर में शुरू की गई EDLI, जी हाँ EDLI योजना का उद्देश्य कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी कि EPFO के सदस्य को बीमा लाभ प्रदान करना है, ताकि सदस्यों की मृत्यु के बाद, यानी कि सदस्यों की मृत्यु के मामले में प्रत्येक सदस्य के जो परिवार हैं उनको कुछ वित्तीय सहायता सुनिश्चित की जा सके। अगर मान लीजिए कि अगर किसी सदस्य की मृत्यु हो जाती है तो जो भी उनके परिवार वाले होंगे उन्हें वित्तीय सहायता दी जाएगी EPFO की तरफ से। अब यहां पर दोस्तों देखिए क्रमशः मान लीजिए कि यहां पर देखिए यहां पर जानकारी दी गई है कि ढाई लाख रुपए और सात लाख रुपए बढ़ाया। अब यह किस प्रकार से है वह भी समझ लेते हैं। देखिए अप्रैल 2021 तक मृतक कर्मचारी के कानून कानूनी उत्तराधिकारी को EDLI योजना में परिभाषित मानदंडों के अनुसार अधिकतम लाभ 6 लाख रुपए तक सीमित था। और जैसे कि हमने आपको बताया है, यहाँ पर जो लाभार्थियों को लाभ मिलने वाला है वह ढाई लाख रुपए से सात लाख रुपए यहाँ पर जो है लाभ बढ़ाया गया है। अब यहाँ पर बाद में सरकार ने 28 अप्रैल 2021 को जारी एक अधिसूचना के माध्यम से योजना के तहत न्यूनतम और अधिकतम लाभ दोनों को अगले तीन वर्षों के लिए क्रमशः ढाई लाख रुपए और सात लाख रुपए तक बढ़ा दिया गया है। अब आप यहां पर समझ सकते हैं कि न्यूनतम ढाई लाख रुपए और अधिकतम सात लाख रुपए तक बढ़ाया गया है। अब यहां पर इसके अलावा किसी प्रतिष्ठान में 12 महीने की निरंतर सेवा, निरंतर सेवा की शर्त में भी ढील दी गई है, ताकि उस अवधि के दौरान नौकरी बदलने वाले जो कर्मचारी होते हैं, अगर एक नौकरी से दूसरी नौकरी में जो कर्मचारी है वह जा रहे हैं, तो यहां पर बताया गया है कि 12 महीने से अगर निरंतर कोई सेवक जो शर्त है उसमें ढील दी गई है ताकि वह अवधि के दौरान नौकरी बदलने वाले कर्मचारियों को भी इसके दायरे में किया जा सके। ये लाभ तीन साल की अवधि के लिए प्रभावी थे, जो 27 अप्रैल 2024 को समाप्त हो गए हैं।
अब यहाँ पर कर्मचारियों को किस प्रकार से लाभ सरकार देने जा रही है, क्या बदलाव किया गया है, I hope आप समझ चुके होंगे। यदि फिर भी आपका कोई सवाल है तो आप सवाल करिएगा, आपके सवालों के जवाब दिए जाएंगे। और भी यहाँ पर EPFO से जुड़ी हुई जानकारी आपको मिलने वाली है, क्योंकि और भी कई बड़े अपडेट जारी होने जा रहे हैं जो कि आपको पता होना अभी बाकी है। उनके बारे में भी आपको जल्द ही जानकारी दी जाएगी। जैसे ही हमें EPFO की तरफ से कोई जानकारी मिलती है या फिर केंद्र सरकार की तरफ से कोई जानकारी मिलती है, उसके बारे में आपको तुरंत जानकारी इस चैनल के माध्यम से दे दी जाएगी। यानी कि Yojana online 4u channel के माध्यम से आपको जो भी जानकारी दी जाती है वह सही समय पर सही सटीक जानकारी दी जाती है, चाहे वह केंद्र सरकार की हो या फिर राज्य सरकार की हो या फिर सोशल मीडिया के माध्यम से जानकारी मिलती है, वह हम आप तक पहुंचाते रहते हैं। तो कृपया करके योजना ऑनलाइन यूट्यूब चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि आने वाली सभी वीडियोज की जानकारी आपको सबसे पहले मिलती रहे। आपसे निवेदन करते हैं कि अगर आपने अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।